नमस्कार, मैं संतोष चौहान अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बाटी कैसे बनाई जाती है वो सिखाने जा रही हूँ। ये राजस्थान का मेन व्यंजन है और राजस्थान में बहुत ज़्यादा बनाई जाती है। आ, मैं भी राजस्थान से बिलोंग करती हूँ तो इसलिए अक्सर हमारे घर में बाटी बनाई जाती है। तो आप सीखते हैं कि बाटी कैसे बनाई जाती है। बाटी के लिए जो आटा लिया जाता है वो थोड़ा मोटा लिया जाता है, क्योंकि जो मोटे आटे की बाटी है बहुत ही अच्छी बनती है। तो अगर आप मोटा आटा लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके लिए चाहिए हमें एक बोल आटा, एक छोटी कटोरी घी और थोड़ी सी अजवाइन और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब एक बोल हम इसमें आटा डाल लेते हैं। उसके बाद थोड़ी सी अजवाइन, टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक, इसको थोड़ा सा मिला लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें एक कटोरी घी। फिर इसको मैश करना है, थोड़ा सा मिला लेंगे। घी को आटे में अच्छी तरह से मिला लीजिए। जब अब इसमें आप थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाइए और इसको मिक्स करते जाइए आटे को। और इसमें काफ़ी इसमें लोच लगाना है। जैसे पूड़ियों का आटा आप गूंदते हैं तो उसी तरह से ये गूंदा जाएगा आटा। थोड़ा थोड़ा पानी आप डालते जाइए और इसमें आसानी से ये मिक्स हो जाएगा। इसको बहुत ज़्यादा आटे को ना तो टाइट रखना है, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना और बहुत ज़्यादा वो भी नहीं रखना है इसको, मतलब लूज़ नहीं होना चाहिए आटा। और इसमें काफ़ी लोच लगेगा, इसमें आप काफ़ी लोच लगा लीजिएगा। अब देखिए आटे को मैं बीच में से आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये आटा देखिए इस तरह से होगा, मतलब टाइट है, ना तो ज़्यादा टाइट है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है। अब इसकी हम आटे की छोटी छोटी लोई बना लेंगे जिससे कि बाटी बनेगी, बाटी के आकार की। देखिए हमने बाटी की सारी लोइयाँ बना ली हैं, ये बाटी बन चुकी हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि देखिए ये जो क्रैक दिख रहा है तो आटा सही गूंदा हुआ होता है तो इस तरह से बाटी में क्रैक आता है। तो क्रैक आना ज़रूरी है, इसी तरह का आटा गूंदना चाहिए। ये बाटियाँ हैं, ये सभी ग्रिल में लगा ली हैं। अब हम इन बाटियों को बेक करेंगे। अब माइक्रो ग्रिल कॉम्बी में से हमने ग्रिल ऑप्शन चुनना है और टाइम में से 10 सेकंड, 1 मिनट, 10 मिनट, 10 मिनट हमने चूज़ करने हैं। उसके बाद हमने स्टार्ट कर देना है। ये देखिए इसमें स्टॉप का ऑप्शन आ चुका है। अब इसे स्टॉप हम निकाल लेते हैं बाटियों को। स्टॉप कर दीजिए और उसके बाद निकाल लीजिए इनको बाटियों को।
अब हम इन बाटियों को पलट देते हैं। तो पलटने के बाद ये 10 मिनट के लिए ग्रिल में, ग्रिल ऑप्शन पे दोबारा रखी जाएंगी 10 मिनट के लिए। अब 10 मिनट के लिए हम दोबारा इसको रख रहे हैं, तो आप ऑप्शन वही लेना है, ग्रिल और 10 मिनट और स्टार्ट। अब बाटियों को हम माइक्रोवेव में से निकाल लेते हैं स्टॉप करके। बाटियों को पलट लेते हैं और जो ज़्यादा अगर पकी हों तो उन्हें किनारे रख दीजिए और जो जैसे दोनों साइड से पक गई हैं तो एज it is उन्हें रख दीजिए ऐसे ही, क्योंकि अब ये पाँच मिनट के लिए दोबारा ग्रिल की जाएंगी bati, फाइव मिनट के लिए। अब हम बाटियों को दोबारा रखेंगे, पाँच मिनट के लिए रखना है तो ग्रिल ऑप्शन लेना है वही, और one two three four five start. अब ये फाइव मिनट हो चुके हैं, अभी बाटियों को हम निकाल लेते हैं। अब बाटियों को निकाल के हमने ये देखो देख लेना है, जो ज़्यादा सिकी हुई हैं उन्हें किनारे करना है और जो कम सिकी हैं उनको सेंटर में आपने रखना है, क्योंकि ये फाइव मिनट के लिए दोबारा से रखी जाएगी। तो इस तरह से इसमें दस दस मिनट के लिए दो बार और पाँच पाँच मिनट के लिए दो बार रखा जाता है, तो आधे घंटे में bati बनके तैयार हो जाती है। अब फाइव मिनट के लिए हमने दोबारा रख दी है इनको पलट के, अब ये तैयार हो जाएंगी। Grill one two three four five start. Bati तैयार हो चुकी है, इसे हम निकाल लेते हैं। इन सभी बाटियों को हम बोल में डाल लेते हैं। अब इसके ऊपर से गरम किया हुआ घी, मैंने गाय का घी लिया है, इसके ऊपर डाल दीजिए और इसको थोड़ा सा हमने bati को हिला देना है ऐसे। इसको आधे घंटे के लिए आप ढक के रख देंगे तो जो घी है वो सभी बाटियां हैं जो घी सोख लेंगी। उसके बाद सर्व कीजिएगा। अब देखिए bati को अगर आप ज़्यादा घी चाहते हैं अंदर bati में तो ऐसे तोड़ के भी bati अंदर घी के अंदर डाल सकते हैं, नहीं तो अगर जिसको ज़्यादा घी ना खाना हो तो वो बाटियों को ना तोड़े। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और वीडियो को शेयर भी करें और इसी तरह की जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।